Hello guys, good morning to all of you. Welcome back to Learn with Laxmi Sharma channel. Guys, actually कुछ रीजन के कारण मैं वीडियोस रिकॉर्ड नहीं कर पा रही थी, बट कोई बात नहीं, इस करंट अफेयर की सीरीज को हम फिर से कंटिन्यू करेंगे, जिसमें मैं डेली के आपको टॉप 20 करंट अफेयर्स कवर करवाऊंगी। सो गाइस, फिर से तैयार हो जाइए मेरे साथ इस नए फ्रूटफुल सेशन के लिए। सो, आज है 1 जून 2023, जिसमें हम आज के टॉप 20 करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। इन टॉप 20 क्वेश्चंस के डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ साथ मैं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन और इससे रिलेटेड एडिशनल फैक्ट्स भी कवर करवाऊंगी। और इस वीडियो की PDF आप इसके डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम का चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। इस चैनल पर भी आपको डेली करंट अफेयर्स की PDF मिल जाएगी। और ये मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम का पेज है, आप इसे भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ गाइज, आपके लिए एक सरप्राइज भी मैंने रखा है जो आपको वीडियो के लास्ट में मिलेगा। सो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला question. Our first question is, when was World No Tobacco Day observed? विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया? इसका आंसर है ऑप्शन ए 31 मई। हर साल 31 मई को World No Tobacco Day celebrate किया जाता है। इस डे को टोबैको के हार्मफुल इफेक्ट्स के बारे में अवेयर करने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। इस डे को डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 1987 में स्टैब्लिश किया था और इस साल 2023 में इस डे की थीम रखी गई है we need food not tobacco. Next question is, which of the following has won the Green Tech Safety Award 2023? निम्नलिखित में से किसने ग्रीन टेक सेफ्टी अवार्ड 2023 जीता है? इसका आंसर है option D R I N L. R I N L यानी राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड, इसे हाल ही में 2023 का ग्रीन टेक सेफ्टी अवार्ड दिया गया है। आर आई एन एल एक स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसे अपने वर्क प्लेस में सेफ्टी के लिए ये अवार्ड दिया गया है और ये अवार्ड इस कंपनी को सेफ्टी एक्सीलेंस कैटेगरी के अंडर दिया गया है। आर आई एन एल कंपनी को ये अवार्ड अपने वर्क प्लेस में सेफ्टी के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी यूज करने के लिए दिया गया है और इस साल इस अवार्ड का ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन होस्ट किया गया था। Next question is, which state cabinet has approved the Namo Shetkari Mahasamman Yojana? किस राज्य की कैबिनेट ने नमो शेतकारी महासम्मान योजना को मंजूरी दी है? इसका आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने हाल ही में एक फाइनेंशियल स्कीम को लॉन्च किया था जिसका नाम है नमो शेतकारी महासम्मान योजना। ये एक फाइनेंशियल स्कीम है जिसके अंडर इस स्टेट के फार्मर्स को हर साल छः हजार रुपये दिए जाएंगे और अब इस स्कीम को महाराष्ट्र की कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है। ये स्कीम एक क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम होगी जो तीन साल तक के लिए इम्प्लीमेंट की जाएगी। महाराष्ट्र, इसकी कैपिटल है मुंबई। इसके चीफ मिनिस्टर है एकनाथ शिंदे, जिन्होंने इस मीटिंग को चेयर किया था यानी हेड किया था। इसके डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है देवेंद्र फडणवीस और इसके गवर्नर है Ramesh Bais. Next question is, which state has announced de addiction centres in all district? किस राज्य ने सभी जिलों में नशा मुक्ति केंद्रों की घोषणा की है?
इसका आंसर है option C Telangana. Telangana government अपने स्टेट के सभी 33 जिलों में डी एडिक्शन सेंटर्स को स्टैब्लिश करेगी। ये सेंटर्स उन लोगों के लिए लाई गई है जो शराब से मुक्ति पाना चाहते हैं। इन सेंटर्स पर अल्कोहल एडिक्टेड या ड्रग एडिक्टेड लोगों का ट्रीटमेंट किया जाएगा। उन्हें फ्री ट्रीटमेंट दिया जाएगा, योगा थेरेपी दी जाएगी और उनकी काउंसलिंग की जाएगी। और ये स्टेप तेलंगाना गवर्नमेंट ने इसलिए लिया है क्योंकि 2016 में सोशल एक्टिविस्ट यानी समाज सुधारकों ने एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल किया था और ये डिमांड की थी कि तेलंगाना के सभी जिलों में डी एडिक्टेड सेंटर्स खोले जाएं, जिससे यहाँ के लोगों को नशा मुक्त कराया जाए। तेलंगाना इसकी कैपिटल है हैदराबाद, इसके चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव और इसके गवर्नर है Tamilisai Soundararajan. Next question is which country has announced a 13 year space mission? किस देश ने 13 साल के अंतरिक्ष मिशन की घोषणा की है? इसका आंसर है option C UAE. United Arab Emirates ने हाल ही में एक नए मिशन को अनाउंस किया है जिसका नाम है एम बी आर एक्सप्लोरर। ये मिशन 13 साल के लिए होगी जो मार्च 2028 में लॉन्च किया जाएगा। एक्चुअली ये मिशन सेवन ईयर्स के लिए होगी, लेकिन इसके लिए जो स्पेस एयरक्राफ्ट बनाई जाएगी उसे बनाने में लगभग छः साल लग जाएंगे। तो ये मिशन टोटल तेरह साल का होगा। इस मिशन के अंडर मार्स और जुपिटर के बीच के डिस्टेंस को एक्सप्लोर किया जाएगा जो लगभग पाँच बिलियन किलोमीटर का डिस्टेंस होगा। और इस डिस्टेंस के बीच सेवन एस्टेरॉइड्स यानी सात क्षुद्रग्रह पर काम किया जाएगा, जिसमें ये पता लगाया जाएगा कि इन क्षुद्र ग्रहों पर पानी है या नहीं है। यूएई इसकी कैपिटल है अबू धाबी, इसकी करेंसी है यूएई दिरहम और इसके क्राउन प्रिंस है Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Next question is India will extend a one billion dollar credit to which country till 2024? Bharat 2024 तक किस देश को वन बिलियन डॉलर का ऋण देगा? इसका आंसर है option A Sri Lanka. India Sri Lanka को एक फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करेगी जिसमें ये 2024 तक वन बिलियन डॉलर लोन देगी। ये लोन पैकेज टोटल चार बिलियन डॉलर का है जिसमें ये 2024 तक वन बिलियन डॉलर का लोन देगी। श्रीलंका इसकी कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे, इसके प्राइम मिनिस्टर है दिनेश गुनावर्देना और इसके प्रेसिडेंट है Ranil Wickremesinghe. Next question is who has been elected as first ever Indian origin Lord Mayor of Birmingham? Birmingham के पहले भारतीय मूल के लॉर्ड मेयर के रूप में किसे चुना गया है? इसका आंसर है option B Chaman Lal. Chaman Lal first British Indian Sikh बने हैं जिन्हें बर्मिंघम का लॉर्ड मेयर अपॉइंट किया गया है। ये एक ब्रिटिश सिख है जो रविदासिया कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। इनका जन्म इंडिया के होशियारपुर के पखोवाल में हुआ था और 1964 में ये यूके चले गए थे और अब ये फर्स्ट इंडियन ब्रिटिश सिख बन गए हैं जिन्हें बर्मिंघम का लॉर्ड मेयर इलेक्ट किया गया है। चमन लाल ये एक लेबर पार्टी के लीडर हैं जिन्हें 1994 में पहली बार Soho and jewellery quarter ward के लिए इलेक्ट किया गया था।
यूके इसके कैपिटल है लंदन, इसके प्राइम मिनिस्टर है ऋषि सुनक और यूके की करेंसी है pound sterling. Next question is who has taken oath as Nigeria's president? Nigeria के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? इसका आंसर है option D Bola Ahmed. Bola Tinubu Ahmed इन्हें नाइजीरिया का प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया है। इन्होंने इस पोस्ट के लिए मुहम्मदू बुहारी को रिप्लेस किया है और इस पोस्ट को ज्वाइन करने से पहले बोला तिनुबू लागोस के गवर्नर रह चुके हैं। नाइजीरिया इसकी कैपिटल है अबूजा, इसकी करेंसी है नाइजीरियन नायरा और ऐसा एक्सपेक्ट किया गया है कि 2050 तक नाइजीरिया वर्ल्ड की थर्ड मोस्ट पॉपुलस नेशन बन जाएगी। Next question is which country is organising national Poson week? कौन सा देश राष्ट्रीय पोषण सप्ताह आयोजित कर रहा है? इसका आंसर है ऑप्शन बी श्रीलंका। श्रीलंका में हाल ही में नेशनल पोसोन वीक सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये एक पोसोन फेस्टिवल है जिसे 6 जून तक सेलिब्रेट किया जाएगा। ये फेस्टिवल श्रीलंका में इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि 236 बीसी में राजा अशोक के बेटे अरहत महिंदा ने पहली बार बुद्धिज्म को इंट्रोड्यूस किया था, इसलिए इस ओकेजन पर इस वीक को सेलिब्रेट किया जाता है। Next question is who has been appointed as the smile ambassador for the Maharashtra government? Maharashtra सरकार के लिए स्माइल एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन डी सचिन तेंदुलकर। महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने सचिन तेंदुलकर को महाराष्ट्र का स्माइल एम्बेसडर अपॉइंट किया है। ये अपॉइंटमेंट स्वच्छ मुख अभियान के अंडर की गई है, जिसमें Sachin Tendulkar oral health hygiene को प्रमोट करेंगे। इस कैंपेन में गुड ओरल हाइजीन के इंपॉर्टेंस के बारे में बताया जाएगा। Next question is who has been appointed as Himachal Pradesh high court जज? हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन ए ममिदना सत्यरत्ना। ये है जस्टिस ममिदना सत्यरत्ना श्री रामचंद्र राव, जिन्हें हाल ही में हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस अपॉइंट किया गया है और ये हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट के 28 चीफ जस्टिस होंगे। इससे पहले ये 2012 में आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। हिमाचल प्रदेश इसके दो कैपिटल है। पहली कैपिटल है शिमला, ये समर कैपिटल है और विंटर कैपिटल है धर्मशाला। इसके चीफ मिनिस्टर है सुखविंदर सिंह सुक्खू और इसके गवर्नर है Shiv Pratap Shukla. Next question is which small finance bank has collaborated with IBM to build a digital banking platform? Digital banking platform बनाने के लिए किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने आईबीएम के साथ पार्टनरशिप किया है? इसका आंसर है option C Equitas small finance bank. Equitas small finance bank ने हाल ही में आईबीएम के साथ पार्टनरशिप किया है, जिसमें ये दोनों मिलकर अपने कस्टमर्स के लिए एक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म तैयार करेंगे।
इस प्लेटफॉर्म के थ्रू ये अपने कस्टमर्स को एक सिक्योर बैंकिंग प्रोवाइड करेंगे। IBM इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। इसे 16 जून 1911 को फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क के आर्मोंक में है और इसके सीईओ है Arvind Krishna. Next question is who was appointed as India's representative to the council of ICAO? ICAO की परिषद में भारत के प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन डी अंशुमाली रस्तोगी। अंशुमाली रस्तोगी ये एक सीनियर ब्यूरोक्रेट है जिन्हें हाल ही में ICAO का इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट किया गया है। ये एक 1995 बैच के IRSME ऑफिसर हैं। IRSME यानी Indian railway service of mechanical engineering. इन्हें इस पोस्ट के लिए 3 साल के लिए अपॉइंट किया गया है और इन्होंने इस पोस्ट के लिए शेफाली जुनेजा को रिप्लेस किया है। ICAO यानी इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, इसे 7 दिसंबर 1944 को फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर कनाडा के मॉन्ट्रियल में है और इसके हेड हैं Salvatore Sciacchitano. Next question is who has been appointed as the new Bengaluru city police commissioner? Bengaluru शहर के नए पुलिस आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है option C B Dayananda. B Dayananda ये एक सीनियर आईपीएस ऑफिसर हैं जिन्हें हाल ही में बेंगलुरु सिटी का पुलिस कमिश्नर अपॉइंट किया गया है। इन्होंने इस पोस्ट के लिए सीएच प्रताप रेड्डी को रिप्लेस किया है जिन्हें अब इंटरनल सिक्योरिटी डिवीजन में ट्रांसफर कर दिया गया है। बी दयानंदा ये एक 1994 बैच के एक आईपीएस ऑफिसर हैं और इससे पहले ये पुलिस डिपार्टमेंट में एडिशनल डायरेक्टर जनरल भी रह चुके हैं। Next question is name the first female NCC cadet who recently finished an advanced mountaineering course. उस पहली महिला एनसीसी कैडेट का नाम बताइए जिसने हाल ही में एक उन्नत पर्वतारोहण पाठ्यक्रम पूरा किया है। इसका आंसर है ऑप्शन बी शालिनी सिंह। शालिनी सिंह ये लखनऊ की रहने वाली है और ये इंडिया की पहली एनसीसी कैडेट बनी है जिन्होंने एडवांस्ड माउंटेनियरिंग कोर्स को कंप्लीट किया है। इन्होंने ये अपना कोर्स 26 अप्रैल को शुरू किया था और ये 15,400 फीट ऊंचाई पर भी चढ़ चुकी हैं और ये अब पहली एनसीसी कैडेट बन चुकी हैं जिन्होंने इस कोर्स को कंप्लीट किया है। Next question is who has authored a book titled NTR a political biography? NTR a political biography ये बुक किसने लिखी है? इसका आंसर है ऑप्शन सी रामचंद्र मूर्ति। नंदामुरी तारका रामा राव ये ग्रेट पॉलिटिशियन एंड एक्टर थे जिनका हाल ही में अभी हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया गया था और अब इन पर एक नई बुक लिखी गई है जिसका नाम है NTR a political biography. इस बुक को राइटर रामचंद्र मूर्ति कौंदुभाटला ने लिखा है और ये बुक हार्पर कॉलिंस इंडिया के द्वारा पब्लिश की गई है। Next question is which bank has recently emerged as the top performer in net non-performing asset management in financial year 23 to 24?
कौन सा बैंक हाल ही में फाइनेंशियल ईयर 2023 से 24 में net non performing asset management में टॉप परफॉर्मर बनकर उभरी है? इसका आंसर option B Bank of Maharashtra. 2023 से 2024 के फाइनेंशियल ईयर में बैड लोन के मैनेजमेंट में Bank of Maharashtra top bank बनी है। इस बैंक का एनपीए 2023 में 0.25% कम रहा। एनपीए क्या होता है? इसे नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कहते हैं। ये वो लोन्स होते हैं जिन्हें रिकवर करने में बैंक फेल हो जाती है। और इस साल 2023 में बैंक ऑफ महाराष्ट्र का एनपीए सबसे कम रहा और ये अब टॉप बैंक बन चुकी है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के बाद है एचडीएफसी बैंक, जिसका टोटल एनपीए 2023 में 0.27% रहा। इसके बाद है थर्ड पोजीशन पर कोटक महिंद्रा बैंक, जिसका 2023 में एनपीए 0.37% रहा। बैंक ऑफ महाराष्ट्र इसे 16 सितंबर 1935 को फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर पुणे में है। इसके सीईओ हैं ए एस राजीव और इस बैंक की टैगलाइन है one family one bank. Next question is who will be the new CEO of TCS? TCS के नए सीईओ कौन होंगे? इसका आंसर है ऑप्शन सी के कृतिवासन। ये है कृति कृतिवासन, जिन्हें टीसीएस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का नया सीईओ अपॉइंट किया गया है। इससे पहले टीसीएस के सीईओ थे राजेश गोपीनाथन, जो लगभग इस पोस्ट पर छः साल के लिए थे और अब इन्होंने इस पोस्ट से रिजाइन दे दिया है। टीसीएस इसे 1 अप्रैल 1968 में फाउंड किया गया था। इसके फाउंडर थे जे आर डी टाटा और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। Next question is where has Devi Lok Mahotsav begun? Devi Lok Mahotsav कहाँ शुरू हुआ है? इसका आंसर है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। देवी लोक महोत्सव एक तीन दिन का फेस्टिवल है जिसे मध्य प्रदेश के सालकानपुर में आयोजित किया गया है। इस फेस्टिवल में लगभग 9000 पार्टिसिपेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे। मध्य प्रदेश इसके कैपिटल है भोपाल, इसके चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान और इसके गवर्नर है Mangubhai Chhaganbhai Patel. Next question is who has received ASME Timoshenko medal? ASME Timoshenko medal किसे मिला है? इसका आंसर है ऑप्शन बी गुरुस्वामी रविचंद्रन। गुरुस्वामी रविचंद्रन ये जियो इंस्टीट्यूट के साइंटिस्ट हैं जिन्हें हाल ही में 2023 का टिमोसेंको मेडल दिया गया है। ये मेडल इन्हें American Society of Mechanical Engineering के द्वारा दिया गया है। टिमोसेंको मेडल 1957 में इस्टेब्लिश किया गया था और ये मेडल उन लोगों को दिया जाता है जो मैकेनिकल फील्ड में आउटस्टैंडिंग काम करते हैं और इस बार 2023 का ये मेडल गुरुस्वामी रविचंद्रन को दिया गया है। सो गाइस, ये थे आज के टॉप 20 क्वेश्चंस। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए है। So the question is Which state has launch the Mo Ghar scheme? किस राज्य ने मो घर योजना शुरू की है? आपके ऑप्शंस है राजस्थान, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ या उड़ीसा। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। सो गाइस, जैसा कि मैंने बताया था वीडियो के पहले ही कि आपके लिए एक सरप्राइज़ रखा गया है, तो वो सरप्राइज़ ये है कि इस करंट अफेयर सीरीज़ के अलावा मैं एक वीडियो और लाने वाली हूँ जो शॉर्ट्स के रूप में होंगी। उन शॉर्ट्स में मैं आपको मैथ के शॉर्ट ट्रिक सिखाऊंगी, जिसमें विद इन अ सेकेंड कैसे कैलकुलेट किया जाता है ये मैं आपको ट्रिक सिखाऊंगी। सो गाइज, आज के लिए इतना ही। कल हम फिर मिलेंगे इस नए करंट अफेयर की सीरीज़ में। Thanks for watching guys and have a good day. और हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। Thanks for watching guys, bye bye.